आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरी इस YouTube channel में। भारत के इतिहास से बार बार पूछे जाने वाले प्रश्नों पर हम डिस्कस कर रहे हैं, जो कि UGC NET, SET, TGT, PGT, PSC, UPSC जैसी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। सीधे हम लोग क्वेश्चंस पर चलते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन मैंने लिया है, अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय अंग्रेजों द्वारा किस स्थान से बंदी बनाया गया था? तो देखिएगा, जो बहादुर शाह जफर है ये अंतिम मुगल बादशाह था और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, जो कि हमारे भारत की प्रथम स्वतंत्रता क्रांति, स्वतंत्रता आंदोलन माना जाता है, तो इस समय इनको जो है स्वतंत्रता आंदोलन का अर्थात क्रांति का नेता चुना गया था, लीडर चुना गया था। तो जब अंग्रेजों ने क्रांति का दमन करना शुरू किया तो उन्होंने जब बहादुर शाह जफर को गिरफ्तार किया तो किस स्थान से उन्हें बंदी बनाया गया, ये आपको बताना है। तो इनको जो है हुमायूं के मकबरे से गिरफ्तार किया गया। हुमायूं का मकबरा जो कि दिल्ली में है, तो वहीं पर ये जो बहादुर शाह जफर थे ये छिपे हुए थे, तो उनको जो है वहीं से गिरफ्तार किया गया। और जिस समय इन्हें गिरफ्तार किया गया ना, तो इनके दो बेटे भी उनके साथ छिपे हुए थे, तो दोनों को जो है वहीं गोली मार दी जाती है। बहादुर शाह जफर से कहा जाता है कि भाई तुम सरेंडर कर दो, तुम्हारे बच्चों को कुछ नहीं करेंगे। लेकिन जो अंग्रेज हैं भाई वो तो कहते कुछ हैं करते कुछ हैं, तो अंग्रेज जो है यहाँ पर धोखा दे देते हैं और बहादुर शाह जफर के बच्चों को मार देते हैं। लेकिन बहादुर शाह जफर को जो है गिरफ्तार कर लिया जाता है और बाद में बर्मा में रंगून जो है ना वहां पर ले जाकर के कैद किया जाता है। तो ध्यान रखेंगे इस चीज को, हुमायूं के मकबरे से गिरफ्तारी हुई थी। अगले क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं, कौन सी जोड़ी सुमेलित नहीं है? तो इनमें से कौन सी जोड़ी सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। श्रीरंगपट्टनम की संधि आंग्ल मैसूर, मतलब आंग्ल मैसूर युद्ध का हिस्सा है, बिल्कुल सही है। पहला ये सत्रह सौ बयानबे में हुआ था। उस वक्त पुरंदर की संधि आंग्ल मराठा युद्ध से संबंध है इसका, ये भी बिल्कुल सही है, ये गलत नहीं है, ध्यान रखना है। एक पुरंदर की संधि मराठों और मुगलों के मध्य हुई थी, वो भी ठीक है। उसके अलावा पुरंदर की एक संधि जो है अंग्रेजों और मराठों के बीच भी हुई थी प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध के समय। उसके बाद लाहौर की संधि आंग्ल सिख युद्ध, बिल्कुल ठीक है ये भी। उसके बाद इलाहाबाद की संधि आंग्ल बंगाल, ये गलत है। इलाहाबाद की जो संधि है ये सत्रह सौ पैंसठ में हुई थी अंग्रेजों और अवध के नवाब और मुगल बादशाह शाह आलम के मध्य। हालांकि उसमें बंगाल का नवाब भी शामिल था, लेकिन वो भाग गया तो उसके साथ संधि नहीं हुई। तो यहां पर आपका उत्तर हो जाएगा the, the जो है सुमेलित नहीं है। अगला क्वेश्चन दिया है सुमेलित करने को बोल रहा है, एक तरफ सैंधवकालीन पुरा स्थल, दूसरी तरफ नदियां दिया हुआ है। तो देख लेते हैं, आलमगीरपुर जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है हिंडन नदी के तट पर। उसके बाद है रंगपुर, रंगपुर जो है ये भादर नदी के तट पर स्थित है रंगपुर। उसके बाद सुतकागेन डोर की बात करें तो ये दास्क नदी के तट पर है और लोथल जो है भोगवा नदी के तट पर है। तो आप लोग जो है कूट का मिलान कर लीजिएगा। तो इसको देखेंगे हम लोग, आगे बढ़ते हैं, कूट मिला लीजिएगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। कुछ कथन दिया हुआ है जिनमें विचार करने को कह रहा है। पहला कथन दिया है, शेर शाह सूरी ने अपने सिक्कों पर अपना नाम, पद एवं टकसाल का नाम अरबी व देवनागरी लिपि में खुदवाया। शेर शाह सूरी जो कि 1540 से लेकर के 1545 तक इसने शासन किया था, तो इसने जो भी सिक्के जारी किए उसने उसमें अपना नाम लिखवाया, पद लिखवाया, मतलब कि ये सुल्तान है क्या है, टकसाल मतलब जिस स्थान पर सिक्कों की ढलाई हुई, और ये अरबी और देवनागरी लिपि में खुदवाया था। बिल्कुल सही है पहला कथन। अगला कथन देखते हैं, शेरशाह सूरी के रुपया के विषय में स्मिथ ने कहा यह रुपया वर्तमान ब्रिटिश मुद्रा प्रणाली का आधार है। यह कथन भी बिल्कुल सही है। अगला दिया है, शेरशाह सूरी का सोने का सिक्का या सोने का असरफी एक सौ सड़सठ ग्रेन का होता था। यह भी सही है। तो तीनों कथन यहां पर सही होगा, तो आपका उत्तर क्या होगा? सही, सभी कथन सत्य हैं, द जो है उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में किसने पारसी परंपराओं को शुरू करवाया? पारसी परंपरा, देखो पारसी जो फारस है ना, इसको हम लोग फारसी भी बोल सकते हैं, फारसी, ये यहां पर क्वेश्चन जो है फारसी ही होना चाहिए था, फारसी या इसको हम लोग बोल सकते हैं ईरानी। तो जो बलबन है, गयासुद्दीन बलबन, इसने जो है भारत में फारसी परंपराओं को शुरू करवाया था, जैसे कि फारसी तरीके से अपने दरबार को सजाना, अपने बच्चों का नाम फारस के राजाओं के नाम पर रखना, इसके अलावा फारस फारस के जो त्यौहार हैं जैसे कि उनका जो न्यू ईयर है नवरोज, उसको मनाना, इसके अलावा पाइबोस, सिजदा जैसी प्रथाओं को शुरू करना। पाइबोस का मतलब होता है सुल्तान के पैरों को चूमना, सिजदा का मतलब होता है सुल्तान को लेट करके सलाम करना। तो ये सारी जो प्रथाएं हैं, परंपराएं हैं, बलबन ने शुरू करवाया था। अकबर के समय में भी ये प्रथाएं जारी थी। अगला क्वेश्चन दिया है, निम्न कथनों पर विचार करने को बोल रहा है। पहला कथन दिया है, मलिक काफूर को अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति नुसरत खान ने खरीदा था। बिल्कुल सही कथन है, ध्यान रखेंगे नुसरत खां का नाम एक हजार दिनार में इसको जो है खरीदा गया था, इसीलिए मलिक काफूर को हजार दिनारी भी कहा जाता था। अगला दिया है, सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने मलिक काफूर को दिल्ली सल्तनत का मलिक ए नाइब बनाया। बिल्कुल ठीक है भाई ये भी। अगला दिया है, सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के मृत्यु के बाद मलिक काफूर ने अप्रत्यक्ष रूप से 35 दिन तक शासन किया। ये भी बिल्कुल सही है। तेरह सौ सोलह में अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु हो जाती है तो मलिक काफूर ने क्या किया, अलाउद्दीन खिलजी के बेटे को सुल्तान बना दिया और खुद अप्रत्यक्ष रूप से शासन करने लगा 35 दिन तक, बाद में उसकी हत्या कर दी जाती है। तो तीनों कथन यहां पर सही होगा, तो आप लोग कूट देख लीजिए, द सही होगा इसका। अगला देखते हैं क्वेश्चन, मोहम्मद गोरी के आक्रमणों एवं विजयों के विषय में किस ग्रंथ से जानकारी मिलती है? मोहम्मद गोरी, तो देखो मोहम्मद गोरी के आक्रमणों के विषय में हमको कहां से जानकारी मिलती है? चचनामा से नहीं मिलेगा, तबकात हिंद, तहकीक ए हिंद, इससे जो है ना महमूद गजनवी के विषय में जानकारी मिलती है। तबकात ए नासिरी, फुतुहात फिरोज शाही, यहाँ पर जो है ना इस आंसर ये होना चाहिए, थोड़ा सा मैं कंफ्यूज, हाँ यही होना चाहिए, तबकात ए नासिरी, तबकात ए नासिरी जो कि नासिरुद्दीन महमूद, नासिरुद्दीन के समय लिखा गया था, तबकात ए नासिरी, आंसर यही होगा। अगर हल्का सा मुझे डाउट है इसमें, लेकिन 90% मैं श्योर हूं कि आंसर जो है स होगा। तो आप लोग मुझे बताइएगा कमेंट करके इस क्वेश्चन का सही आंसर, सर्च करिएगा, काफी चीजें और भी जानने को मिलेगी। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, सुमेलित करने को बोल रहा है ऋग्वैदिक कालीन शब्द और उनके अर्थ। तो इधर शब्द दिया है, इधर अर्थ दिया है। उर्वरा, उर्वरा का मतलब होता है जुता हुआ खेत। लांगल, लांगल का मतलब होता है हल। पर्जन्य, पर्जन्य का मतलब होता है बादल। सीता का मतलब होता है हल से बनी नाली। तो आप लोग कूट मिला लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न कथनों पर विचार करने को बोल रहा है। पहला कथन दिया है, प्लासी के युद्ध के समय मुगल बादशाह आलमगीर द्वितीय था। प्लासी का युद्ध कब हुआ था भाई? तो प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था और इस समय आलमगीर द्वितीय ही मुगल बादशाह था, मतलब ये सत्य है। अगला दिया है, पानीपत के तृतीय युद्ध के समय मराठा पेशवा बालाजी बाजीराव था। तो पानीपत का तीसरा युद्ध जो है सत्रह सौ इकसठ में हुआ था और उस समय बालाजी बाजीराव मराठा पेशवा था, बिल्कुल ठीक है। सदाशिवराव भाऊ जो है नेतृत्व करते हैं पानीपत के तीसरे युद्ध में मराठों का। अगला दिया है, बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का नवाब मीर कासिम था। तो बक्सर का युद्ध हुआ था सत्रह सौ चौसठ में और इस समय बंगाल का नवाब मीर कासिम नहीं था, ध्यान रखना मीर कासिम नहीं था, इस समय मीर जाफर बंगाल का नवाब था। देखो जो मीर कासिम था ना, ये 1760 से लेकर के सत्रह तक बंगाल का नवाब था। सत्रह में ये बंगाल से भाग जाता है, तो जो अंग्रेज है ना वो मीर जाफर को बंगाल का नवाब बना देते हैं। उसके बाद फिर जो मीर कासिम है वो अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मुगल बादशाह शाह आलम को लेकर के अंग्रेजों के ऊपर अटैक कर देता है, जिसके बाद बक्सर का युद्ध होता है। तो ये वाला गलत है, बाकी दो जो है सही है। तो आपका पहला दूसरा सही है, तीसरा गलत है। तो यहाँ पर ब जो है आपका उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन जो कि आखिरी क्वेश्चन होगा इस वीडियो का, एच एस आर ए का संस्थापक कौन है? H S R A Hindustan Socialist Republican Army या एसोसिएशन। तो इसके जो संस्थापक थे वो थे भाई भगत सिंह। देखो चंद्रशेखर आजाद ने स्थापना की थी एचआरए की, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन या आर्मी। इसमें जो है सोशलिस्ट अर्थात समाजवादी शब्द जोड़ा भगत सिंह ने। तो इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपसे कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए, किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो जरूर बताइएगा। वीडियो को जितना हो सके उतना आप शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।